Tips to unlock the bootloader on Redmi Note 5 Pro Hi friends, Siddharth here from technobus.net जैसा कि आप देख पारे हैं कि हमारे पास जो Redmi Note 5 Pro है वो आचुका है, हमारे पास gold version रेसीब हुआ है और हमने भी MI.com की साइट से book किया है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने phone का bootloader unlock कर सेते हैं वीडियो उसी के उपर है, वीडियो को पूरा end तक दिखिएगा सब्सक्राइब किजिए technobus.net चैनल को और bell icon को दोबाना ना भूले ताकि सबसे पहले latest tech updates आपको मिल सकें तो दोस्तों होता क्या है कि जब आपको भी phone लेते हैं और उसमें कुछ changes करना चाते हैं या कुछ भी इसमें root करना चाते हैं या recovery install करना चाते हैं कुछ भी इसमें modifications करना चाते हैं या mods को install करना चाते हैं तो उसके लिए आपको bootloader को unlock करना पड़ता है Xiaomi के phone में जो MIUI पर run करते हैं उनका bootloader को unlock करना कोई असान काम नहीं है उसके लिए पहले आपको permission लेनी पड़ती है फिर कुछ दिनों तो wait करना पड़ता है और कुछ changes करने पड़ते हैं अपने phone के अंदर तभी आप उसके unlock कर सकते हैं otherwise आप उसको unlock करने में असान successful रहेंगे और आपको काफी सारे errors देखने को भी लेंगे तो आज मैं उसी को बताऊंगा कि कैसे आप उन errors को fix कर सकते हैं और क्या आपको problem आ सकती है और कैसे उनको fix किया जाए तो सब्सक्राइब तो क्या करना है आपको settings में जाना है phone settings में आप जाएंगे तो आपको नीची जाके एक option मिलता है MI account आपको MI account पर जाना है और अपने जो भी आपका MI account है उसको इसमें लॉकिंग कर देना है जो भी आपका MI account अपने phone number से साइन किया है अगर नहीं किया है तो यहां पर आपको option भी लेगा sign up करने का उसको sign up करके आप अपने account को phone number जो आप यूज कर रहे हैं उसके बाद MI cloud आपको मिलता है इसमें आपको जाना है और उपर सिंक का option देख पारे मैं आपको पास आखे दिखाता हूं जो सिंक का option है इसको एक पास सिंक कर देना है उससे पहले आपको यहां करना है कि सारी की सारी चीज़ें जो नीचे लिखे है आपको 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 दिखाता है यह अगर आपको यहां पर सिंक का option नहीं मिलता है तो आप बापिस देएंगे अपको आपको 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 अगली चीज़ करनी है वो क्या करना है फिर से सेटिंक में जाना है और अब आउट फोन में आप जाएंगे अब आउट फोन में जाके आपको जी एमायूए का वर्जिन है इसको साथ आट वाट टैप करना है ताकि आप डेवलपर वर्जिन मूड पर आने जब आप ऐसा कर लेंगे तो आपको फिर स्कावगा एडिशनल सेटिंस में आपको यहां पे एक नीची डेवलपर और ओप्शन देखने को मिल अगा जयसे कि आप एप यह देख पारे हैं डेवलपर ऑप्शंस इस डेवलपर ओप्शन पर एक डेवल करें गे उसके बाद आपने इसको इनेबल करना है और जो सबसे इमपर्टन स्टेप है वो है यूसभी ड बनाया था जिपने फोन नमबर से वो इसमें एड हो जाएगा बट जब आप ये चेंज कर लें उसके 72 आवर्स बाद इसको एक्टिवेट करें क्योंकि आउससे पहले आपको नहीं कोशिश करेंगे एक्टिवेट नहीं होगा और आपको एरर आते रहेंगे जो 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 चेंज करता हूँ ये प्रिपेरिंग तो एड अकाउंट ने डिवाइस पर शोग करता है और थोड़ी देर में एरर आएगा ये देखिए आपको एड़ी देर चेंज करने के बाद जो सेटिंग मैंने आपको बताए वो सब चेंज करने के बाद आपको 72 आवर्स कर वेट करना पड करने की दो या तीन दिन फिर उसके बाद में अपने फोन को अनलॉग कर लूगा और भी ऐसे टिप्स आके आते रहेंगे अब मैं रेडमी नोट 5 के प्रोव के ओपर काफे सारे टिप्स आपके सामने शेर करने वाला हूँ तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने न भूले इस